Hello everyone, this is Dr. Neelam Avtar Singh, homeopathic consultant. Last video में मैंने ट्यूटोरियल स्टार्ट किए हैं जो कि यंग होम्योपैथ्स के लिए, स्टूडेंट्स के लिए, बडिंग होम्योपैथ्स के लिए, या वो डॉक्टर्स जो होम्योपैथी को, इसके माइंड सिस्टम को बिल्कुल स्टार्टिंग से सीखना चाहते हैं। These tutorials are very helpful for them. So last video में हमने बात की थी केस टेकिंग की। केस टेकिंग इन जनरल हम कैसे कर सकते हैं। आज हम बात करेंगे एक्यूट केसेस में हम केस टेकिंग कैसे करेंगे। एक्यूट केसेस वो केसेस होते हैं जो बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन वाले होते हैं, जिनमें सिविरिटी बहुत ज़्यादा होती है। जैसे बुखार हो गया, दो दिन हो गए, कल हो गया, या आज से हो गया, या माइग्रेन हो गया। चाहे माइग्रेन एक क्रॉनिक प्रॉब्लम है, लेकिन जब इसका माइग्रेन का एपिसोड होता है तो बहुत ज़्यादा वो एक्यूट केसेस में आता है। या किसी को अपेंडिसाइटिस का दर्द हो गया, या किसी को किडनी स्टोन्स हैं वो दर्द हो गया, तो ये सब एक्यूट केसेस होते हैं जिनमें इमीडिएटली अटेंशन की ज़रूरत होती है। इमीडिएटली हमें सिर्फ दो या तीन बातें करके, दो चार सिम्टम्स लेके, जिनमें हमने क्विकली डिसीजन लेना होता है कि पेशेंट को कौन सी दवाई देनी चाहिए। सो, वैसे तो हर केस में ऑब्जर्वेशन मस्ट होती है, आपकी आंखें खुली होनी चाहिए ऑब्जर्व करने के लिए पेशेंट के डिफरेंट एक्सप्रेशंस, और दूसरा वो जो बोलता है, वो जो दो या तीन या उससे जो भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उनके किस तरह से वो आंसर देता है। So observation as well as answers of the questions जो हमने उससे पूछनी है। उसके लिए three P is very important. P P P, that means present, predominant and persistent. जो भी वो सिम्टम है वो प्रेजेंट होना चाहिए, जो उसका दिल करता है करने को या जो वो आजकल अभी महसूस कर रहा है, that is present, अभी का। परसिस्टेंट, लगातार चल रहा है, वो रूब्रिक परसिस्ट कर रहा है, वो मेंटल कंडीशन परसिस्ट कर रही है, वो हालत परसिस्ट कर रही है। एंड प्रीडोमिनेंट, कि वो ज्यादा डोमिनेंट है बाकी चीजों से, प्रीडोमिनेंट है, बहुत ज्यादा मार्क्ड है। सो ये three things, present, predominant and persistent, इस पे हमने बहुत ज्यादा ध्यान देना है। अब हम एग्जाम्पल्स लेंगे, जैसे बुखार का केस लेते हैं। बुखार में हर पेशेंट, अगर वो बेलाडोना वाला है, कॉकुलस वाला है, जेल्सीमियम है, ब्रायोनिया है, हर अपने केस को अपने तरीके से प्रेजेंट करेगा। जैसे बुखार में हम पूछते हैं कि आपका क्या करने को मन करता है, तो पेशेंट बोलेगा कि मेरा दिल करता है बस लेटा रहूं, कुछ ना करूं, कोई शोर शराबा ना होए, कोई बुलाए ना, कोई डिस्टर्ब ना करे। तो इतनी सी बात में हमारे पास चार पांच रूब्रिक्स आ गए। अगर उसका दिल करता है कि बस लेटा रहूं बेड पे, then it is bed desire to remain in. अगर उस, उसका दिल करता है कि चुप करके लेटा रहूं, चुप करके पड़ा रहूं या चुप करके बैठा रहूं, या दिल करता है कि चुप ही रहूं, this is quiet wants to be. अगर उसका दिल करता है कि बस मुझे कोई ना बुलाए, कोई मेरे साथ बात ना करे, और अगर कोई बात करता है तो मुझे गुस्सा आता है, this is spoken averse to being and irritability spoken to when, कि जब उसका बात करने को दिल नहीं करता, लेकिन जब कोई बात करता है तो उसको गुस्सा आता है, थोड़ी इरिटेबिलिटी होती है कि मत बुलाओ मुझे। पेशेंट कहता है कि दिल करता है कि अंदर जाके कमरा बंद करके अंधेरे में पड़ा रहूं और कोई ना बुलाए, किसी से बात ना करूं, चुप करके लेटा रहूं। इसमें रूब्रिक आता है darkness desires for lies in the dark and not to be talk to, के अंदर जाके कमरे में बंद करके पर्दे कर्टन्स वगैरह सब बंद करके लेटा रहूं और कोई बुलाए ना, अंधेरा हो कमरे में। और कभी पेशेंट बोलता है कि मेरे से ये दर्द बर्दाश्त नहीं होता, कभी भी बर्दाश्त नहीं होता, चाहे मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाए तब भी बर्दाश्त नहीं होता। This is intolerance of complaints या इंटॉलरेंस ऑफ एलमेंट्स। कुछ कुछ तो ऐसे सिम्टम्स हैं ये जिनमें सिंगुलर मेडिसिन है, जैसे इंटॉलरेंट, इंटॉलरेंस ऑफ कंप्लेंट्स में सिर्फ नक्स वोमिका है।
सो, हमारे लिए ये जानना बहुत ज़रूरी होता है कि उस वक्त पेशेंट का क्या करने को मन करता है जब उसको तकलीफ होती है। एक पेशेंट के दर्द हो रहा है, वो बहुत चिल्ला रहा है, श्रीकिंग एड फॉर या श्रीकिंग हेल्प फॉर। एक दूसरा पेशेंट है, वो चुप करके सहन करी जा रहा है, बर्दाश्त करी जा रहा है दर्द को। हर पेशेंट जैसे जैसे एक्सप्रेशंस देगा, जैसे जैसे वो बोलेगा या जैसी जैसी चीजें करेगा, उसी तरह की उसकी मेडिसिन होगी। एक्यूट केसेस में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही होता है कि आपका क्या करने को मन करता है। जो इमरजेंसी केसेस होते हैं उनमें भी यही पूछना पड़ता है कि आपका इस वक्त क्या करने को मन करता है। एक्यूट केसेस फीवर के केस में जैसे पेशेंट्स बोलते हैं कि जब तक इनको हंड्रेड तक फीवर है, हंड्रेड वन हुआ तो थोड़ा सा इनको लगता है कि बुखार है, और फिर ये अंदर जाके लेट जाते हैं। जब इसको एक, एक सौ दो बुखार हो गया तो अंदर जाके लेटना, किसी को कुछ नहीं पता, किसी को कुछ नहीं बताना कि क्या हुआ है, वो तो घर वाले ही जाकर देखते हैं कि क्या हो गया। बच्चे के केस में भी हो सकता है, बड़े के केस में भी हो सकता है। तो जब घर वाले देखते हैं कि क्या हुआ और बुखार इतना ज्यादा हो जाता है, जब पूछते हैं कि क्यों नहीं बताया, तो वो कहते हैं कि बस कोई बात नहीं, मुझे बुखार है, मैंने क्रोसिन ले ली थी तो अपने आप ठीक हो जाएगा, कोई बात नहीं। क्योंकि वो अपने घर वालों को तंग नहीं करना चाहते और उनको ये है कि कोई बात नहीं, बुखार हुआ है, ठीक हो जाएगा। रिकॉग्नाइज रियलिटी एंड एक्सेप्ट्स, जिसमें पेशेंट काफी देर तक बर्दाश्त करता रहता है, फिर जब उसको लगता है कि थोड़ा थोड़ा अब बढ़ रहा है, थोड़ा ज्यादा बढ़ रहा है, तो किसी को भी तंग नहीं करता, अपने आप अंदर जाके लेट जाना। तो यहाँ पे कॉकुलस मेडिसिन आती है, recognise reality and accepts. Cocculus के इर्द गिर्द चाहे जितना मर्जी कोई बच्चे शोर मचाते रहें, कभी ये नहीं कहता कि शोर मत मचाओ, ये दूसरी तरफ मुंह करके लेट जाएगा ना, ये खुद डिस्टर्ब इतना ज्यादा नहीं होता, क्योंकि इसको लगता है कि वो तो बच्चे हैं, उन्होंने तो खेलना है, उन्होंने तो शोर मचाना है, तो कोई बात नहीं। तो इस तरह एक्यूट केसेस में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है present, predominant and persistent condition of the patient, कि जो उस वक्त उसका करने को मन करता है। इसके लिए आपको रेपर्टरी की नॉलेज या थेरेपेटिक्स की नॉलेज वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और मैं हर लेक्चर में अक्सर ये कहती हूँ कि रेपर्टरी को पढ़ने के लिए आपको हर रोज़ एक से दो घंटे रेपर्टरी को देने पड़ेंगे। ये नहीं है कि आप हर रूब्रिक को पूरी डिटेल में जाइए, पहले आप ओवरव्यू कीजिए, सारे रूब्रिक्स को एक एक बार पढ़िए और जिनके मीनिंग्स नहीं पता उनके मीनिंग्स लिखिए। जैसे मैं सुबह हर रोज़ आठ बजे बहुत सारे ग्रुप्स पे रूब्रिक डालती हूँ, तो आप उस रूब्रिक को लेके उसके साथ रिलेटेड और भी जितनी मेडिसिन है वो पढ़ सकते हैं, या जितने भी उसके साथ रिलेटेड रूब्रिक्स है आप वो कर सकते हैं। इनके मीनिंग्स आप अपनी बुक पे लिखिए और मीनिंग लिखने के लिए आपको अपनी ही लैंग्वेज यूज़ करनी पड़ेगी। आप खुद की लैंग्वेज में समझिए, क्योंकि जो हमारे पास पेशेंट्स आने हैं वो भी हमारी ही लैंग्वेज वाले पेशेंट्स आने हैं। अगर हम पंजाबी हैं तो पंजाबी पेशेंट्स आएंगे और उनका बोलने का तरीका भी वही होगा, तो वर्जन भी हमें पंजाबी में ही मिलेंगी, उन्हीं को हमने कन्वर्ट करना है इनटू रूब्रिक्स। सो रूब्रिक्स की नॉलेज और डिफरेंट मेडिसिन्स की नॉलेज कि किस कंडीशन में कब हमने कौन सी दवाई इस्तेमाल करनी है। जहां तक एक्यूट कंडीशंस में मेडिसिन्स की बात है कि हमने कैसे रिपीट करनी है या कैसे देनी है। हम हर केस में ऑलमोस्ट थर्टी पोटेंसी से स्टार्ट करते हैं। थर्टी पोटेंसी की सपोज करो किसी को फीवर है, हमने उसको एक डोज दे दी, दो डोज दे दी, तो फीवर के केसेस में हम कभी भी बहुत ज़्यादा लंबा टाइम नहीं देख सकते कि अभी दी है और तीन घंटे तक फीवर नहीं उतरा तो हम देखते हैं कि उसकी पोटेंसी हम चेंज करके देखेंगे। थर्टी पोटेंसी के बाद हम डिसेंडिंग पोटेंसी सिक्स में आते हैं। बहुत सारे पेशेंट्स थर्टी के बाद सिक्स देने पे ठीक हो जाते हैं। मान लो कि तीन घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे हो गए, अभी तक फीवर नहीं उतरा, तो हम उसको टू हंड्रेड पोटेंसी दे सकते हैं। या लग रहा है कि बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ रहा तो हम कुछ घंटों के बाद मेडिसिन भी चेंज कर सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि जो हमने पहली दवाई ली है हम दोबारा से उसकी मेडिसिन नए सिरे से सिलेक्ट कर सकते हैं, दोबारा से उसके रूब्रिक्स बना सकते हैं, दोबारा से उसकी कंडीशन देख सकते हैं और फिर सेकंड मेडिसिन हम चेंज कर सकते हैं। जैसे बहुत सीवियर पेन है या इमरजेंसी केस है कोई जिसमें अपेंडिसाइटिस है, किडनी स्टोन का पेन है, बहुत सीवियर होता है, तो हम उनमें घंटों नहीं दे सकते कि हम पूरा दिन एक दवाई दे के बैठे रहें कि सारा दिन वेट करते रहो। नो, अगर हमें लगता है कि फ़र्क पड़ रहा है, वेल एंड गुड। अगर हमें लग रहा है कि नहीं फ़र्क पड़ता तो हम जल्दी मेडिसिन चेंज कर सकते हैं और रिपीटेडली डोजेस भी दे सकते हैं।
जहां तक थर्मल्स और थर्स्ट की बात है, अगर किसी भी केस में थर्मल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे मैंने एक डिप्रेशन का केस डाला था शुरू वाले वीडियोस में, तो वहाँ पे उनका गुस्सा वगैरह, उनका आईपीआर सब कुछ हिपर सल्फ से बहुत मिलता था, ये डिप्रेशन वाला केस था। लेकिन जब उन्होंने अपने थर्मल्स बताए तो उससे वो कंफर्म हो गया, क्योंकि उनको इतनी ठंड लगती थी कि गर्मियों के मौसम में भी वो दो दो कैप कई बार डाल लेते थे। अगर किसी ने एसी चला लिया तो वो बर्दाश्त नहीं कर पाते थे, वो बाहर खुले में सोते थे कि मैं तो बिल्कुल ठंड तो बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकता। सो, यहाँ पे बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट थर्मल है। जहाँ भी थर्मल्स बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, I definitely give importance to thermals. जहाँ पे गर्मी बहुत लगती है या गर्मी से कंडीशंस पैदा होती हैं या गर्मी से कोई प्रॉब्लम होती है, कोई स्किन इरप्शंस होती हैं, तो definitely I give importance to those thermals. इसी तरह से थर्स्ट है, अगर थर्स्ट बहुत मार्क्ड है तो we will definitely give importance to thermals. लेकिन अगर हमारी वो मेंटल स्टेट कवर होती है किसी भी मेडिसिन से, चाहे वो जलसीमियम है, चाहे नक्स वोमिका है, चाहे स्ट्रामोनियम या कॉकुलस, तो वो मिनटों सेकंडों में ही फर्क डाल देती है। बहुत सीवियर पेन्स के केसेस में आ, मैंने देखा है कि इतना जल्दी फर्क पड़ता है, उतनी जल्दी तो कोई भी पेन किलर भी असर नहीं करता। सो, जहाँ पे वेल सिलेक्टेड मेडिसिन आती है वहाँ पे एक्यूट केसेस में वो बहुत क्विकली असर करती है और सैकड़ों ही केसेस में हमने देखा है कि बहुत जल्दी इफेक्ट होता है। सो, आज की video में सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट video में अभी हम केस टेकिंग को ही कंटिन्यू करेंगे क्योंकि अभी बहुत सारी केस टेकिंग के पॉइंट्स बाकी हैं। तो नेक्स्ट video में हम बात करेंगे केस टेकिंग पार्ट थ्री की। आज की video में मैंने बात की है थ्री पी की। ये थ्री पी क्या है? This is the question for today. So thank you so much for watching this video. और इस video के एंड में जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है उसका आप जवाब जरूर दीजिए। Subscribe to my channel and उसका आंसर दीजिए। और कुछ वीडियोस के बाद मैं जो रेगुलर मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, जो रेगुलरली आंसर्स दे रहे हैं, उनको डेफिनेटली कोई ना कोई रिवार्ड मिलेगा। Thank you so much for watching this video and keep watching my videos.